Hello guys, welcome to JavaScript tutorial series. Guys, आज के इस लेक्चर के इनसाइट हम JavaScript में जो Unary Minus Operator है उसको विथ एग्जांपल समझेंगे। तो गाइस, इस लेक्चर को आप लास्ट मोमेंट तक वॉच करें क्योंकि ये लेक्चर आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। गाइस, जैसा कि मैंने आपसे कहा कि इस लेक्चर के इनसाइट हम JavaScript में Unary Minus Operator के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आइए जानते हैं कि इस ऑपरेटर का यूज़ हम क्यों करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो Unary Minus Operator है उसे Unary Negation Operator भी कहा जाता है। और इसका सिंपल सा काम है कि अगर स्ट्रिंग टाइप में कोई नंबर आपको दिया हुआ है, ठीक है ना, तो उसको आप negative number में कन्वर्ट कर सकते हैं। यानी कि एक्चुअल नंबर में भी कन्वर्ट होगा और वो negative number में कन्वर्ट होगा। आप समझ रहे हैं ना? चलो बेटर तरीके से समझ जाएंगे जब एक एग्जांपल के साथ समझेंगे। अभी बस इतना समझ लें कि कोई एक यहाँ पर operand होना चाहिए, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर ये टेन है, ठीक है। अभी ये जैसे स्ट्रिंग टाइप में है, समझे। अब मुझे इसको क्या करना है, नंबर में भी कन्वर्ट करना है इसको इस तरीके से, और साथ में निगेटिव भी बनाना है इस तरीके से। तो ये काम हम इसके थ्रू कर सकते हैं, इस तरीके से कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है कि वो पहले से negative number नहीं होना चाहिए, ये बात आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो चलें एक एग्जांपल बनाकर समझने की कोशिश करते हैं, बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा और बहुत आसान सा कॉन्सेप्ट है। यहाँ पर HTML document के इनसाइड मुझे JavaScript का कोड लिखना है, तो मैं बॉडी सेक्शन के इनसाइड स्क्रिप्ट टैग का यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पर मैं एक वेरिएबल ले रहा हूँ x, और इसके इनसाइड में एक वैल्यू असाइन कर रहा हूँ टेन, और ये वैल्यू एक नंबर है बट ये स्ट्रिंग टाइप में है, ठीक है ना। है स्ट्रिंग वैल्यू अभी, और इसे हमें नंबर में कन्वर्ट करना है, ठीक है ना। तो कैसे कर पाएंगे, पहले तो मैं इसका टाइप चेक करके आपको बता देता हूँ, ठीक है ना। प्रिंट करवाने के लिए हम डॉक्यूमेंट नेम का प्रॉपर्टी जो होता है उससे कॉल करते हैं राइट नेम के फंक्शन को। इससे हमारा आउटपुट प्रिंट होता है और जो प्रिंट करवाना है वो हम इस राइट नेम के फंक्शन के इनसाइड लिखते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर जो एक्स नेम का वेरिएबल है उसको पास कर देता हूँ ताकि इसकी जो वैल्यू है वो प्रिंट हो जाए। तो यहाँ ब्राउज़र पर रन करके चेक करते हैं। यहाँ मैंने ब्राउज़र पर रन किया, आप देख सकते हैं यहाँ टेन वैल्यू प्रिंट हो चुका है, ठीक है ना। अब इसका टाइप चेक करना है, तो टाइप चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, टाइप ऑफ फंक्शन का यूज़ करते हैं, ठीक है ना। इससे इसका टाइप निकल जाएगा। अभी इसका टाइप क्या है, स्ट्रिंग।
आप देख सकते हैं स्ट्रिंग है। अब हमें यहाँ पर इसे क्या करना है, negative number में कन्वर्ट करना है, ठीक है ना। तो बहुत आसानी से कर सकते हैं कि एक्स्ट्रा वेरिएबल लेते हैं y और यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस देते हैं और माइनस यानी कि Unary Minus Operator का यहाँ पर यूज़ करते हैं। यहाँ पर operand को लिखते हैं, operand क्या है, x, क्योंकि x के इनसाइड वो वैल्यू है जिसे हमें यहाँ negative number में कन्वर्ट करना है, ठीक है ना। और यहाँ पर सबसे पहले तो मैं जो y name के वेरिएबल के इनसाइड वैल्यू है उसको प्रिंट करवाना चाहता हूँ, तो यहाँ डॉक्यूमेंट राइट यानी कि राइट नेम का जो फंक्शन है उसमें y name के वेरिएबल को पास कर देता हूँ और रिलोड करके आपको बताता हूँ। यहाँ पर माइनस टेन आपको आउटपुट मिला है और अभी इसका टाइप चेक करते हैं। तो मैं यहाँ पर टाइप ऑफ फंक्शन का यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है ना। इससे पता चल जाएगा कि इसका टाइप अब क्या होगा, अब इसका टाइप नंबर होगा। आप देख सकते हैं नंबर, नंबर में हमने इसको चेंज कर दिया है, यानी कन्वर्ट कर दिया है, ठीक है ना। तो अब आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि ये जो Unary Minus Operator है ये क्या काम करता है। तो गाइस आज के इस लेक्चर के इनसाइट हमने Unary Minus Operator के ऊपर डिस्कस किया। I hope कि आपको ये लेक्चर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।